क्या आप जानते हैं कि शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से ज्यादा बड़ी होती हैं और यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। एक तितली का दिल एक मिनट में 500 बार धड़कता है, वही एक छिपकली का दिल एक मिनट में 1000 बार धड़कता है। सैटर्न और जुपिटर ऐसे ही दो ग्रह हैं जहां का के वातावरण में बड़ी मात्रा में कार्बन मौजूद है और जब मौसम में बदलाव की वजह से कार्बन पर बिजली गिरती है तो वह बिल्कुल हार्ड होकर ग्रेफाइट बन जाता है और नीचे गिरने लगता है, जहां एटमॉस्फेरिक प्रेशर उसे तब तक हार्ड बनाता जाता है जब तक कि वो डायमंड ना बन जाए और इस तरह वहां हीरों की बारिश होने लगती। एक पेंसिल में इतना ग्रेफाइट होता है कि इससे 35 मील लंबी लाइन खींच सकते हैं और करीब पैंतालीस हजार शब्द लिखे जा सकते हैं। दुनिया के 100 सबसे अमीर व्यक्ति एक साल में इतना कमा लेते हैं कि उससे दुनिया की सारी गरीबी को चार बार खत्म किया जा सकता है। सुपरमैन का नाम सुनते ही हवा से बातें करने वाले एक सुपर हीरो की इमेज माइंड में बन जाती है, पर आपको जानकर आश्चर्य होगा कि जब 1938 में इस करैक्टर को क्रिएट किया गया था तो उसके पास उड़ने की शक्ति नहीं थी। ऐसे में वह ऊंची-ऊंची इमारतों को तो जंप कर लेता था पर अगले ही पल उसे जमीन पर आना पड़ता था। बाद में 1940 में जब एक नए कार्टून शो के एनिमेटर्स ने सुपरमैन को लेकर कार्टून बनाना चाहा तो उन्हें जंपिंग सुपरमैन बनाने के लिए बार-बार घुटनों को मोड़कर स्केच ड्रा करना पड़ता था, जो काफ़ी डिफिकल्ट था। ऐसे में डिसाइड किया गया कि सुपरमैन के पास उड़ने की शक्ति होगी और उसे बार-बार जमीन पर नहीं आना पड़ेगा। इससे सुपरमैन को नई शक्ति भी मिल गई और एनिमेशन भी स्मूथ बन पाया। ये तो हर कोई जानता है कि ताश के पत्तों में चार राजा होते हैं, लेकिन एक बात जो कम ही लोगों को पता होती है वो ये कि इनमें से तीन राजाओं के तो मूछें होती हैं, लेकिन एक की नहीं होती, और वो राजा होता है king of hearts. British newspaper the Guardian के अनुसार शुरू में इस राजा के भी मूछें होती थीं, लेकिन एक बार जब कार्ड्स को रिडिजाइन किया जा रहा था तब डिजाइनर उसकी मूछें बनाना भूल गया और तब से किंग ऑफ हार्ट्स बिना मूछों वाला राजा हो गया। शायद आपने कभी ध्यान ना दिया हो, उनमें से तीन राजाओं की मूछें होती है। फोटो खींचते समय say cheese कहने का प्रचलन है ताकि हमारी स्माइलिंग पिक आ सके, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि कुछ सौ साल पहले विक्टोरियन एरा में लोग फोटो खींचते समय say prunes कहते थे ताकि फोटो में उनके चेहरे पर गंभीरता दिखे। दरअसल उस समय अधिक हंसना गरीबों और शराब पीने वालों से जोड़कर देखा जाता था।
शायद यही कारण है कि जब हम पुराने समय के राजा महाराजाओं की पोर्ट्रेट देखते हैं तो हमें कहीं स्माइलिंग फेस देखने को नहीं मिलता है। मॉडर्न फिजिक्स की मदर कही जाने वाली महान वैज्ञानिक Madam Curie का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। उन्हें उनके रेडियो एक्टिव पदार्थों पर किए गए शोध और पोलोनियम तथा रेडियम की खोज के लिए जाना जाता है, लेकिन शायद आप ये ना जानते हों कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में उनकी रुचि ही उनके मरने का कारण बनी। एक्सपोजर टू रेडियो एक्टिविटी की वजह से उन्हें अप्लास्टिक अनेमिया नामक बीमारी हो गई जिसने उनकी जान ले ली। यहाँ तक कि रेडिएशन ने उनके कपड़ों, फर्नीचर और किताबों को भी नुकसान पहुंचाया। आईफोन का नाम आते ही दिमाग में Apple कंपनी के इस शानदार प्रोडक्ट की इमेज बन जाती है, पर आपको जानकार आश्चर्य होगा कि पहली मोबाइल डिवाइस जिसे आईफोन नाम दिया गया था वो Apple ने नहीं बल्कि सिस्को कंपनी ने बनाई थी। उसका काम बिना कंप्यूटर प्रयोग किए स्काइप की वॉइस फंक्शनैलिटी को यूज़ करना था। इस डिवाइस के आने के 22 दिन बाद Apple ने अपने आईफोन की घोषणा की थी, जिस पर सिस्को ने कोर्ट केस भी किया था, पर आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट में दोनों कंपनियां इस नाम को यूज करने के लिए राजी हो गईं।